हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज हम बनाने जा रहे हैं चावल के लड्डू और ये चावल के लड्डू बनाने में इतने आसान हैं कि इन्हें देखते ही आप भी झटपट ज़रूर बनाना चाहेंगे। सबसे ख़ास बात तो इन लड्डुओं की यही है कि ना ही इन लड्डुओं को बनाने के लिए हम घी का इस्तेमाल करेंगे और ना ही अलग से चाशनी बनाएंगे। और जैसा कि चावल के लड्डू कुछ समय बाद हार्ड हो जाते हैं, लेकिन इस विधि से बनाने पर ये लड्डू लंबे समय तक Soft बने रहते हैं। तो चलिए चावल के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और मेरी ऐसी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। नए वीडियो की जानकारी के लिए बेल आइकन के बटन को क्लिक ज़रूर करें। चावल के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे एक कप चावल का आटा। मेज़रमेंट आप कप या फिर कोई भी कटोरी वगैरह से ले सकते हैं और ग्राम्स में नापें तो टोटल डेढ़ सौ ग्राम चावल का आटा लिया है मैंने। अब चावल के आटे को हम लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। चावल के आटे को रोस्ट कर लेने से इसकी जो कच्ची स्मेल होगी वो चली जाएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा लड्डुओं का। और यदि लंबे समय तक आप इन्हें स्टोर भी करना चाहें तो रोस्ट करने की वजह से ये जो लड्डू होते हैं वो लंबे समय तक टिकते हैं। चावल के आटे को हमें तो रोस्ट तो करना है, लेकिन इसका जो कलर है वो बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। यदि ज़्यादा ब्राउन कर दिया तो इसका जो टेस्ट होता है वो चेंज हो जाएगा। तो हमें इसका सफ़ेद रंग भी बरकरार रखना है और इसका जो कच्चापन होता है वो भी हमें निकालना है। तो इसे लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए रोस्ट करें, क्योंकि यदि आपने बीच में ही छोड़ दिया तो ये तुरंत ही काला पड़ने लगता है। चावल के लड्डू बनाने के लिए आप चावल का आटा घर पर भी बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। कभी भी चावलों को सीधे ग्राइंडर में डालकर ना पीसें, क्योंकि उस तरीके से बनाया गया आटा ना ही बारीक होता है और ना ही उसके लड्डू अच्छे बनते हैं। कुछ समय पश्चात वो काफ़ी कड़क हो जाते हैं। घर पर चावल का आटा तैयार करने के लिए आप कोई भी चावल ले लें, उन्हें दो तीन घंटे के लिए पानी में ही भिगो दें। जब पानी में भिगो देंगे तो वो काफ़ी अच्छे से Soft हो जाएंगे और सफ़ेद हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो चावल का आटा हम लाते हैं वो काफ़ी सफ़ेद होता है और यदि हम ऐसे ही चावलों को पीसते हैं तो वो इतना सफ़ेद भी नहीं होता है। तो जब चावल अच्छे से दो तीन घंटे में भीग जाएं, फूल जाएं, तब उनका पानी निकाल दें और पानी निकाल कर उन्हें धूप में सुखा लें। एक दो दिन की धूप दिखा देंगे तो उनका जो मॉइस्चर है वो अच्छे से ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल भी उनमें नमी नहीं रहेगी। फिर उन चावलों को आप पीस लें। तो इस तरह से घर पर भी बहुत आसानी से चावल का आटा तैयार हो जाता है और उस चावल के आटे से आप कई तरह की और भी रेसिपीज़ बना सकते हैं और भी कई जगह उसका इस्तेमाल होता है।
तो दोस्तों, बातों ही बातों में हमारा चावल का आटा भी रोस्ट हो गया है। वीडियो में शायद आपको अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन बहुत ही हल्का सा इसका कलर चेंज हुआ है। तो इसे हमें इतना ही रोस्ट करना है। हल्की खुशबू भी इसमें से आने लगी है। इससे ज़्यादा रोस्ट करने पर फिर ये जो चावल का आटा है वो ज़्यादा ओवर रोस्ट हो जाएगा, फिर इसका टेस्ट अलग आएगा। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप मलाई। तो जिस कप से हमने चावल का आटा लिया था उसी कप को माप कर हम इसमें दूध की मलाई डालेंगे। अब मलाई यहाँ पर घी का काम करेगी और साथ ही मावे का काम करेगी। इन दोनों ही कारणों से जो लड्डू होते हैं वो काफ़ी Soft रहते हैं, मॉइस्ट रहते हैं, लंबे समय तक भी वो हार्ड नहीं बनते हैं। और जैसा कि चावल का आटा तो काफ़ी प्यासा होता है, तो जैसे ही हम इसमें ये मलाई डालेंगे ये बहुत ही जल्दी से मलाई को अपने अंदर अब्सॉर्ब कर लेगा और ये जो चावल का आटा है वो एकदम खिला खिला सा हो जाएगा। तो ऐसा करने से क्या होगा कि हमें घी की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मावे की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और दूध की मलाई बहुत ही सिंपल है घर पर बनाना। जो भी आप दूध लाते हो उसे गर्म कर लें और जब वो रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब उसे फ्रिज में रख दें। जब वो ठंडा होगा तो दूध के ऊपर मलाई जम जाएगी, उस मलाई को आप सेपरेट कर लें। तो वही मलाई इसमें हम डालेंगे। तो देखिए कैसे कढ़ाई में आपको साइड में दिखाई दे रहा होगा कि ये शाइनी हो गई है। इतनी देर तो कढ़ाई सूखी सूखी थी और चावल का आटा है वो भी कितना खिला खिला हो गया है, क्योंकि सारी मलाई को इसने अच्छे से अब्सॉर्ब कर लिया है इसके अंदर। अब चावल के लड्डू का फ्लेवर और बढ़ाने के लिए हम इसमें आधा कप सूखे नारियल का पाउडर भी डालेंगे। आप फ्रेश नारियल पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। चावल के लड्डुओं में नारियल का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन अवेलेबल नहीं हो, यदि आपको पसंद नहीं हो तो आप फिर स्किप भी कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि जो नारियल होता है उसमें ऑलरेडी काफ़ी सारा तेल होता है, तो हमने इसमें घी का इस्तेमाल नहीं किया है, तो उस वजह से जो नारियल होता है वो भी अपना जो मॉइस्चर होता है यानी अंदर का तेल होता है वो रिलीज़ करेगा और उस वजह से भी हमारे जो लड्डू हैं वो काफ़ी अच्छे से बन पाएंगे। तो नारियल पाउडर डालकर इसे भी हमने एक दो मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है। अब बारी आती है इसमें मीठा डालने की। तो यहाँ पर आधा कप हम डालेंगे चीनी। मैंने यहाँ पर रिफाइंड शुगर का इस्तेमाल किया है जो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बारीक आती है। यदि आप रिफाइंड शुगर नहीं लेते हैं तो आप पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल करें, क्योंकि वो इजीली इसके अंदर मेल्ट हो जाएगी। और जब चीनी थोड़ी मेल्ट हो जाएगी तो जो लड्डू होते हैं वो भी काफ़ी अच्छे से बन पाएंगे। क्योंकि हमने इसमें मलाई डाली थी तो इसमें काफ़ी मॉइस्चर है, उस वजह से चीनी भी मेल्ट हो जाती है। लेकिन कभी भी चीनी डालने के बाद एक दो मिनट ही इसे चलाएं, क्योंकि हमें चीनी को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। यदि चीनी डालने के बाद आपने इसे ज़्यादा देर तक पकाया तो लड्डू होंगे वो काफ़ी हार्ड हो जाएंगे। तो देखिए ज़्यादा नमी हो गई है इसके अंदर, क्योंकि जो चीनी होती है वो मेल्ट हो जाती है तो उसकी भी अच्छी चिपचिपाहट इसकी आ जाती है इसके अंदर। तो सारी चीज़ें हमने इसके अंदर मिक्स कर ली हैं और साइड में आप देख सकते हैं बिना घी के भी कढ़ाई में घी लगा हुआ है, तो वो सिर्फ मलाई की वजह से हुआ है।
तो मलाई की वजह से ही ये जो लड्डू होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, क्योंकि मलाई है वो एक तरह से इसमें मावे का काम करती है। ये सारी प्रोसेस हमने लो फ्लेम पर ही की है और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद कढ़ाई को हम ढक देंगे और ढककर इसे 10 मिनट के लिए ऐसा ही छोड़ देंगे। ऐसा करने से क्योंकि ये जो आटा वगैरह हमने बना कर रखा है उसमें काफ़ी मॉइस्चर है, उस मॉइस्चर की वजह से वो धीरे-धीरे ढका रहेगा तो काफ़ी अच्छा नम हो जाएगा और उस वजह से जो लड्डू होंगे वो भी काफ़ी सॉफ्ट और मेल्ट इन माउथ बनेंगे। तो 10 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए 10 मिनट बाद आप देखेंगे कि भाप के रूप में इसकी जो लीड है उस पर पानी जमा हो गया है। तो काफ़ी अच्छा सॉफ्ट हो गया है ये मिक्सचर, तो लड्डू बांधने में भी दिक्कत नहीं आएगी। छू कर देखेंगे तो अभी ये हल्का गर्म है। जब मिक्सचर से आप हल्के गर्म से ही लड्डू बनाना शुरू करते हैं तो ये बहुत ही आसानी से बाइंड हो जाते हैं। तो अब इसमें हम एक चौथाई कप कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, जिससे ये खाने और देखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। फ्लेवर के लिए आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल देते हैं और बस अब सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये काफ़ी नरम है, तो लड्डू बांधने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यदि आप इस तरह से सूजी के लड्डू बनाना चाहें तो सेम तरीके से आप चावल के आटे के बजाय सूजी का इस्तेमाल करें तो इस तरीके से सूजी के लड्डू भी बनाए जा सकते हैं, वो भी खाने में टेस्टी लगते हैं। या फिर आप आधा सूजी और आधा चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे लड्डू बना लेते हैं। यदि आप पहली बार भी लड्डू बना रहे हैं तो ये लड्डू आप बहुत ही आसानी से बना पाएंगे। देखिए ये छोटे-छोटे हमने लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं, देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। तो पिस्ता बादाम वगैरह डालने से क्या होते हैं कि जो लड्डू होते हैं वो सफ़ेद होते हैं और इसके ऊपर फिर कॉन्ट्रास्ट काफ़ी बढ़िया आता है, तो ये देखने में और भी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। इसी तरीके से हम बाकी सारे लड्डू भी बनाकर तैयार कर लेंगे। इन लड्डुओं में मैंने मीठा आधा कप ही रखा है, लेकिन यदि आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आधा कप चीनी से जो लड्डू होते हैं वो एकदम सही सही मीठे होते हैं, बहुत ज़्यादा भी मीठे नहीं होते और कम भी नहीं होते। तो जिस तरह का आप मीठा पसंद करते हो उस हिसाब से आप चीनी डाल लें। तो बस सारे लड्डू हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे और कुछ देर बाद मैं इन लड्डुओं को आपको तोड़कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। लग ही नहीं रहा कि ये चावल के आटे के लड्डू हैं जो कि कड़क हो जाते हैं कुछ समय बाद, ये काफ़ी लंबे समय तक ऐसे ही सॉफ्ट बने रहते हैं। तो आप भी ये सिंपल लेकिन टेस्टी चावल के लड्डू घर पर ज़रूर बनाएं और यदि ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।